अपने करियर के पिक पर बॉलिवूड छोड़कर हॉलिवूड में सेटल होने पर प्रियांका चोप्रा ने बॉलिवूड को लीकर कई बड़े खुलासे किये हैं नमस्कार आप देख रहे हैं हिंदी खबर डिजिटल और मैं हूँ आपके साथ शिखा सरोथ से बॉलिवूड से लेकर हॉलिवूड तक में अपना जल्वा बिखेरने वाली एक्ट्रेस प्रियांका चोप्रा की एक्टिंग की तारीफ हर कोई करता है प्रियंका चोप्रा साल 2000 में Miss World बनी फिर मॉडलिंग की दुनिया में अपना जादू बिखेडने के बाद प्रियंका चोप्रा ने बॉलिवुड से अपने एक्टिंग करियर की शुरुवात की थी उन्होंने फैशन, साथ खुनमाफ, कमीने, बर्फी, अंदाज और एत्राज जैसी कई सुपर हिट फिल्मों में काम किया और खूब तारिफें बचोरी बॉलिवुड में उनका करियर शांदार चल रहा था, लेकिन फिर अच्वानक ही उन्होंने बॉलिवुड से हॉलिवुड में शिफ्ट होने का प्लान बना लिया प्रियंका ने सालों बाद अब हिंदी फिल्म इंडस्ट्री से दूर हॉलिवुड में काम तलाश करने की असली वजह पर बात की है डेक्स शेफ़र्ड के पॉड्कास्ट आमचीर एक्सपोर्ट पर बात करते हुए एक्ट्रेस ने कहा कि वो पहली बार अमेरिका में काम ढूडने की असली वजह के बारे में बात करने जा रही है क्योंकि वा इस बातचीत में खुद को सुरक्षित महसूस कर रही है प्रियंका चोप्रा ने बताया कि वह बॉलिवुड छोड़कर पहले सिंगिंग करने लगी थी और अमेरिका में काम तलाश रही थी दरसल बॉलिवुड में उन्हें जो काम मिल रहा था वह उससे बिलकुल खुश नहीं थी अपने म्यूजिक करियर के बारे में बात करते हुए उन्होंने आगे कहा गाने ने मुझे दुनिया के दूसरे हिस्से में जाने का मौका दिया मैं उन फिल्मों के लिए तरस नहीं रही थी जिन्हें मैं नहीं करना चाहती थी लेकिन मुझे कुछ लोगों और क्लबों के साथ कॉंटेक्ट बनाने की जरूरत थी, इसके लिए बहुत महनत करनी थी और तब तक मैं काफी काम कर चुकी थी, इसलिए मुझे ऐसा नहीं लगा कि मुझे ये सब करना चाहिए, तो जब मुझे गाने का ओफर मिला तो मैंने कहा कि कुछ भी हो, मैं अमेरिका जा रही हूँ, उन्होंने आगे कहा कि इस इंटरनेशनल म्यूजिक ने मुझे दुनिया के दूसरे हिस्सों को जानने का मौका दिया था, मुझे ऐसे फिल्मे करना पसंद नहीं था, जिनके लिए मेरा मन राजी ना हो, मुझे बॉलिवूड म कि मुझे एक ब्रेक की जरूरत है, बॉलिवूड के ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है हमारे साथ, और देखते रहे हिंदे खबर डिजिटर